हेलो माय डियर फ्रेंड्स, नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल, आदाब, सलाम भाई का। आज के इस शॉर्ट सेशन में हम देखेंगे टिपिकल फ्लावर स्ट्रक्चर। एक फ्लावर कैसा दिखता है, उसके कौन से पार्ट्स होते हैं, उनका क्या फंक्शन है। Okay, so let's start with the typical flower structure. अब फ्लावर का पहले फ्लावर खिलने के पहले क्या होती है, कली होती है। वो कली को हम बोलेंगे फ्लोरल प्रीमोडियम, फ्लोरल प्रीमोडियम ऐसा कहेंगे, जो कि एक कली है, बड है। और एक हार्मोन है फ्लोरिजन, फ्लावरिंग हार्मोन, जिसके प्रेजेंस में वो फ्लावर बनेगा। अब फ्लावर में सब में पहले जो फ्लावर का ऐसा स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर आया, जो फ्लावर का डंडा है, उसको हम कहते हैं पेडिसेल। क्या कहते हैं? Pedicel. Pedicel is the stalk of flower. ऐसा फ्लावर जिसके अंदर पेडिसेल प्रेजेंट रहता है, इसको हम बोलेंगे पेडिसेलेट फ्लावर। और जिसके अंदर पूरी तरीके से एब्सेंट रहता है, ऐसे इसको हम कहेंगे the sessile flower. Will call it sessile flower, जिसमें डंडा एब्सेंट है। फिर ऊपर जो है इस तरीके का ऐसा बल्जी स्ट्रक्चर बनता है। ये जो बल्जी स्ट्रक्चर है इसको हम कहेंगे थैलेमस, थैलेमस या फिर रिसेप्टेकल, थैलेमस या फिर रिसेप्टेकल। अब इसके अंदर चार नोड्स होते हैं। कितने नोड्स? चार नोड्स। ये हो गए चार node. Node number one, two, three and four. One, two, three and this one four. चार नोड्स है जिनके ऊपर चार फ्लोरल व्हर्ल्स अराइज होने वाले। अब यहां पर सब में नीचे जो ग्रीन कलर का जो ग्रुप रहेगा, ये ग्रीन कलर के ग्रुप को हम कहेंगे कैलिक्स। क्या कहेंगे? कैलिक्स। और एक एक मेंबर को हम बोलेंगे सेपल। क्या बोलेंगे? सेपल। ये ग्रीन कलर का होता है, इसलिए कुछ अमाउंट में फोटोसिंथेसिस भी कैरी आउट करता है। अगर ये सेपल्स है सारे के सारे फ्री है तो इसको हम बोलेंगे पॉलीसेपेलस, और सारे के सारे यूनाइटेड है तो इसको हम बोलेंगे gamosepalous. That means sepals, sepals अगर जो है फ्री है तो इसको हम बोलेंगे the polysepalous condition, polysepalous. Okay, और यही अगर यूनाइटेड है, इकट्ठा हुए है, तो इसको हम बोलेंगे gamosepalous. Will call it gamosepalous. Okay, then आते हैं next part, the colourful part of the flower. ये हो गया फ्लावर का कलरफुल पार्ट, फ्लावर की पंखुड़ियां, द फ्लावर का कलरफुल पार्ट। ये जो फ्लावर का कलरफुल पार्ट है इसके ग्रुप को हम कहेंगे करोला। क्या कहेंगे? करोला। और एक एक मेंबर को हम बोलेंगे पेटल। क्या बोलेंगे? पेटल। अब ये जो पेटल है एक तो फ्री रह सकता है या फिर यूनाइटेड रह सकता है। अगर ये फ्री है तो इसको हम बोलेंगे पॉलीपेटालस। क्या बोलेंगे? पॉलीपेटालस। और अगर ये यूनाइटेड है तो इसको हम बोलेंगे गैमोपेटालस।
गैमोपेटालस। अब कुछ कुछ इसमें क्या होता है, कुछ कुछ फ्लावर्स में जो है कैलिक्स और करोला, ये कैलिक्स और ये वाला करोला दोनों सेम रहता है। कैसे रहता है? सेम रहता है। तो अगर कैलिक्स एंड करोला दोनों सेम है तो that condition is called perianth. क्या कहते हैं इसको? पेरियांथ। और पेरियांथ के इंडिविजुअल मेंबर को हम कहते हैं tepal. We call it tepal. Okay, अगर दोनों जो भी है कैलिक्स एंड करोला दोनों सेपल जैसे है, ये दोनों लाइक सेपल है, ग्रीन कलर के हैं, तो इसको हम कहेंगे sepaloid perianth. We will call it sepaloid perianth. और दोनों भी अगर कलरफुल है, कैसे कलरफुल है मतलब लाइक पेटल है, लाइक पेटल, तो इसको हम कहेंगे petaloid perianth. We will call it petaloid perianth. Clear my dear friends? आगे बढ़ते हैं on to the next one. अब लेते हैं the male reproductive organ in yellow colour. Okay, ये है male reproductive organ. This is the male reproductive organ. Okay, ये जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, this week group को हम कहेंगे एंड्रोशियम। क्या कहेंगे? एंड्रोशियम। और सिंगल सिंगल मेंबर को हम कहेंगे स्टेमन। क्या बोलेंगे? स्टेमन। ओके, then the Dulhania, Dulhania बीच में बैठी हुई है, यहां पर ये दुल्हनिया, this Dulhania is the gynoecium. क्या है ये? गाइनोशियम। दुल्हनिया के ग्रुप को we call it the gynoecium, इसको हम कहेंगे गाइनोशियम। और एक एक मेंबर को बोलेंगे कार्पल या फिर पिस्टल, कार्पल या फिर pistil. Alright my dear friends, अब जो है ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर देखने के बाद में will jump on to कि कैसा एक स्टेमन का स्ट्रक्चर रहता है और कैसा एक कार्पेल का स्ट्रक्चर रहता है। Now male reproductive organ androecium. Okay, androecium जो है इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा रहेगा। कैसा रहेगा? ऐसा रहेगा। Alright, male reproductive organ, the androecium, the structure would be this particular way. Okay, अब ये स्ट्रक्चर में हम सारी चीजों का लेबलिंग करने वाले हैं। ओके, now यहां पर जो स्टॉक है इसका, this stalk is called filament. क्या है? Filament. Filament is the stalk like part, stalk like part. Okay, ये किसका स्ट्रक्चर है? स्टेमन का। किसका? Stamen. Okay, that means androecium का single member. Then the next one, यहां पर ये वाला जो है लोब नंबर वन है, ये लोब नंबर टू है, ये हो गया एंथर लोब। कौन सा लोब? Anther lobe. और ये दो एंथर लोब जिससे कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड पार्ट को हम कहते हैं कनेक्टिव। क्या कहते हैं? कनेक्टिव। और इन दोनों को मिलके बन रहा है एंथर। क्या बन रहा है? एंथर। ओके, क्योंकि एंथर लोब्स कितने टोटल टू है, इसलिए हम इसको कहेंगे डाइथिकस। क्या कहेंगे? Dithecous anther.
ओके, ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है एंजियोस्पर्म्स का। देन इसके अंदर यहां पर ऐसे ये वाले ग्रीन कलर के जो स्ट्रक्चर्स है, ये है माइक्रोस्पोरेंजिया। क्या है? माइक्रोस्पोरेंजिया, जो आगे जाके डेवलप होंगे इनटू पोलन सैक्स, जो आगे जाके पोलन सैक्स बनाएंगे। और उसके अंदर जो व्हाइट कलर के डॉट्स है, ये व्हाइट कलर के डॉट्स है माइक्रोस्पोर्स, माइक्रोस्पोर्स जो आगे जाके डेवलप होगा इनटू पोलन ग्रेन्स। किसमें डेवलप होगा? इनटू पोलन ग्रेन्स। ये हो गया स्टेमन का बेसिक स्ट्रक्चर। ओके, अब यहां पर will see the carpel structure. किसका स्ट्रक्चर? कार्पल का स्ट्रक्चर लेते हैं। कार्पल या फिर पिस्टल का स्ट्रक्चर इस तरीके से रहेगा, एज सिंपल एज दैट। यहां पर जो पोलन ग्रेन्स को रिसीव करने वाला पार्ट है यह है stigma, the receptive part, stigma the receptive part. Then ये वाला पार्ट है स्टाइल। क्या है स्टाइल? स्टाइल ये इसका स्टॉक है। क्या है स्टॉक? देन बाहर वाला क्या आया? दैट इज ओवरी। क्या है? ओवरी। और ओवरी का जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है, क्या हो जाता है? फर्टिलाइजेशन हो जाता है, तो यही ओवरी बनाती है फ्रूट। क्या बनाती है? फ्रूट। और ओवरी के अंदर ऐसे स्ट्रक्चर्स रहेंगे जिसको हम कहेंगे ओव्यूल्स। क्या कहेंगे? ओव्यूल्स। और ओव्यूल्स का जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो ओव्यूल बनाती है सीड। क्या बनाती है? सीड। इसलिए फल के अंदर क्या होता है? बीज होते हैं। और ये जो जिससे कनेक्टेड रहेंगे, ये कनेक्टेड स्ट्रक्चर जो रहेगा यहाँ पे, that connecting structure is called placenta. Placenta. और ये जो खाली कैविटी है, ये कैविटी को हम कहेंगे लॉक्यूल। क्या कहेंगे? Locule. All right, my dear friends, so this was a short session about the typical flower structure. Hope you have enjoyed this session. Everybody stay happy, stay healthy. Love you all. Bye-bye.